WhatsApp हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा खतरा बनने जा रहा है। WhatsApp को अभी अनइंस्टॉल करके दूसरे एप्लीकेशन में स्विच कर जाना चाहिए। अगर आप लास्ट सात दस दिन से सोशल मीडिया में एक्टिव है तो आपको डेफिनेटली इस तरह का न्यूज़ मिला होगा एंड आप इस चीज़ के बारे में अवेयर होंगे। लेकिन क्या सिर्फ WhatsApp अनइंस्टॉल करके Telegram या फिर signal app में स्विच कर जाने से आपका privacy सेफ हो जाएगा? एंड क्या आपको Telegram या फिर signal app में वही सारा फीचर्स मिलेगा जो आप WhatsApp में यूज़ करते हैं? सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा एंड बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को जरूर अंत तक देखते रहिए और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside. Let's start. Video में आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा रिवाइंड जरूरी है क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी तक इस बारे में पता नहीं है। तो WhatsApp के privacy एंड policy में 4 जनवरी के डेट में कुछ अपडेट आता है एंड हम लोगों के मोबाइल पे एक पॉपअप विंडो आता है कुछ इस तरह से एंड 90% लोग उसको बिना पढ़े ही एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो बाकी 10% लोग उसको एग्री नहीं करते। उसके लिए बता दूं कि आपको 8 फरवरी के अंदर उस चीज़ को एग्री करना है। अगर आप 8 फरवरी तक इसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आपका WhatsApp अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो प्रॉब्लम कहाँ पे हुआ? ये जो नया privacy एंड policy अपडेट किया गया WhatsApp की तरफ से, इसमें कुछ ऐसा चीजें कहा गया जो नॉर्मली WhatsApp ऐसा पहले नहीं करता था। इससे पहले हमें जानना होगा कि ये सारा जो एप्लीकेशन हम लोग यूज करते हैं, इन लोगों का अर्निंग का सोर्स क्या है। वो चाहे WhatsApp हो, फेसबुक हो, Twitter हो, Instagram हो या फिर यूट्यूब हो, सभी एप्लीकेशन का या फिर सभी वेबसाइट का अर्निंग का जो सोर्स है वो है एड्स। एड्स दिखाया जाता है और उसी से अर्निंग किया जाता है। ये जो आप यूट्यूब में वीडियोस देख रहे हैं, यहाँ पर भी आपको एड्स मिल रहे हैं। अगर आप फेसबुक में स्क्रॉल करते हैं वहां पर भी आपको जगह जगह पे एड्स मिलता है। तो इन सारे जो एड्स दिया जाता है इसी से कंपनियां अर्निंग्स करता है एंड उसी के कारण ही इतना झमेला है।
अभी ये तो हमें पता चल गया कि एड से कंपनी अर्निंग करता है, लेकिन आप मान लीजिए आप एक लड़का है एंड आपको लड़कियों वाला प्रोडक्ट दिखाया जाता है, या फिर आप एक लड़की है एंड आपको लड़कों वाला प्रोडक्ट दिखाया जाता है, या फिर आपका एज 25 साल है एंड आपको 60 साल के उम्र के कुछ चीजों का एड दिखाया जाता है, तो क्या आप उस एड में कभी भी क्लिक करेंगे? नहीं करेंगे। तो यही पे आता है इंटरेस्ट बेस्ड एड, मतलब आप जिस चीज में इंटरेस्ट रखते हैं आपको वही चीज दिखाया जाएगा। ये कैसे पॉसिबल होगा? ये पॉसिबल तभी होगा जब आपको ट्रेस किया जाएगा। मतलब कि आप कोई वेबसाइट में जाके कुछ सर्च कर रहे हैं, आप फ्लिपकार्ट में जाके कुछ सर्च कर रहे हैं, अमेजन में जाके कुछ सर्च कर रहे हैं, आप यूट्यूब में जाके कुछ सर्च कर रहे हैं, या फिर आप गूगल में जाके कुछ सर्च कर रहे हैं। तो ये जो सारा डेटा है इसको कंपनियां कलेक्ट करता है एंड इसको सेल किया जाता है दूसरे कंपनी के पास। तो इसी तरह से इंटरेस्ट बेस्ड एड्स को दिखाया जाता है आपके पास, ताकि आप उस एड्स में क्लिक करें एंड कंपनियां वहां से अर्निंग कर पाए। सो यही है मेन फंडा।
सो WhatsApp के इस नया privacy एंड policy update के अनुसार आप कौन सा सिम यूज़ कर रहे हैं, आपका नंबर क्या है, आप कौन सा प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं, आपका मोबाइल क्या है, आपके बैटरी इंफॉर्मेशन क्या है, सब कुछ। इवन हम लोग जब अमेजन या फिर फ्लिपकार्ट में कुछ पसंद आता है एंड उसको शेयर करते हैं हम लोगों के दोस्त या फिर रिलेटिव के साथ WhatsApp के थ्रू, तो उस चीज़ को WhatsApp ट्रेस करेगा एंड वो सारा डेटा को कलेक्ट किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा एंड उसको दे दिया जाएगा फेसबुक को। फेसबुक को क्यों दिया जाएगा? क्योंकि फेसबुक है इन लोगों का बाप, मतलब कि Instagram एंड WhatsApp का। एंड अगर बात करूं कि फेसबुक और Instagram को क्यों शेयर किया जाएगा, क्योंकि जब आप फेसबुक या फिर Instagram यूज करते हैं तो वहां पे आपको पर्सनलाइज एड मिलता है, तो उस चीज को यूज किया जाएगा फेसबुक एंड Instagram की तरफ से एंड आपको पर्सनलाइज एड्स वहां पे दिखाई दिया जाएगा। सो मेन जो मुद्दा है वो यही है, बाकी कुछ नहीं है।
वैसे तो फेसबुक वर्ल्ड के टॉप कंपनीज में से आता है, लेकिन डेटा सिक्योरिटी के नाम पे बहुत ही वर्स्ट कंडीशन है। तो ये जो चारों तरफ आप उथल पुथल देख रहे हैं सोशल मीडिया में WhatsApp के अगेंस्ट में, इसका मतलब क्या जो भी आप मैसेजेस करते हैं, आपका जो भी प्राइवेट मैसेज होता है, क्या उसको भी WhatsApp स्टोर करेगा, उसको भी यूज करेगा, उसको भी फेसबुक में दे देगा? तो अगर आपका भी मेन कंसर्न नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि WhatsApp में जो भी आप मैसेज करते हैं वो एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होता है। मतलब कि मैं मैसेज कर रहा हूं तो मैं पढ़ सकता हूं एंड जिसको मैं मैसेज कर रहा हूं वो पढ़ सकता है, बीच में कोई भी उस मैसेज को नहीं पढ़ सकता है, इवन WhatsApp भी नहीं पढ़ सकता। जी हाँ दोस्तों, एंड टू एंड एनक्रिप्शन का मतलब ही यही होता है। तो मेन क्वेश्चन आता है कि WhatsApp से हमें कितना खतरा है एंड क्या WhatsApp को हमें अनइंस्टॉल करके दूसरा एप्लीकेशन में स्विच करना चाहिए। तो दोस्तों जब भी आप इंटरनेट में आते हैं तो आपका खतरा बहुत ही बढ़ जाता है। जो भी आप एप्लीकेशन यूज करते हैं, जो भी आप वेबसाइट में जाते हैं, तो आपका सारा डेटा को ट्रेस किया जाता है। एंड अगर सबसे ज्यादा कोई डेटा आपका लेता है तो वो है गूगल। आप जो भी चीजें करते हैं, जो भी आपका एक्टिविटी रहता है, आपके हर एक स्टेप में गूगल आपका डेटा लेता है। आप किसी भी शॉप में आता है तो कुछ देर बाद ही आपके मोबाइल पर पॉपअप आता है कि इस शॉप का रेटिंग आप कितना देना चाहेंगे। आप किसी रास्ते पर जा रहे हैं, आपका जो पूरा टाइमलाइन होता है वो हर मंथ आपको भेजा जाता है कि आप इस दिन पे यहाँ गए थे, उस दिन पे वहाँ गए थे। आप खुद भूल गए होंगे लेकिन गूगल उस चीज़ को स्टोर करके रखता है। गूगल एक ऐसा कंपनी है जिसमें हम ट्रस्ट कर सकते हैं। आपका जो डेटा है गूगल उसको secure करने के लिए भी बहुत सारा पैसा खर्च करता है। अगर एक्चुअली बोला जाए तो गूगल को ट्रस्ट करने के सिवा हमारे पास ऑप्शन भी नहीं होता है। लेकिन दोस्तों फेसबुक को हम ट्रस्ट नहीं कर सकते। बहुत बार डेटा ब्रीच में फेसबुक का नाम आया है, लेकिन हुआ क्या? क्या आपने फेसबुक यूज करना बंद किया है? नहीं किया है ना। अगर हमारा डेटा का हमें उतना ही ख्याल रहता तो क्या ट्रू कॉलर अभी तक हमारे मोबाइल पे इंस्टॉल रहता? ज़्यादातर इंडियन के मोबाइल पे अभी तक ट्रू कॉलर इंस्टॉल है एंड ट्रू कॉलर के नाम पे बहुत सारा धब्बा है। एंड रही बात Telegram या फिर signal app में स्विच करने के बारे में, तो हाँ, आप इन दोनों ही ऐप में नंबर आपके पास पहले से स्टोर है, आप उन पे चैट कर सकते हैं, आप ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं WhatsApp की तरह ही। लेकिन जो फीचर्स आपको WhatsApp में मिलता है वो सब फीचर्स आपको Telegram या फिर signal app में नहीं मिलता है। कि आप WhatsApp में स्टेटस दे सकते हैं, आप क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं। अगर आप किसी को इंप्रेस करना चाहते हैं तो आपके लिए स्टेटस एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है, लेकिन आप Telegram या फिर signal app में वो चीजें नहीं कर सकते। इसके अलावा signal app के बारे में एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि वहां पर आपको लास्ट सीन देखने को नहीं मिलता है। सो ये एक मुझे बहुत ही बड़ा ड्रॉबैक लगा WhatsApp के ऑल्टरनेट के हिसाब से, क्योंकि हमारे यहाँ कुछ लोग सिर्फ लास्ट सीन को ही देखते हैं, कब कोई ऑनलाइन आता है, कब कोई ऑफलाइन चला जाता है, कब कितने बजे सोता है, वो भी हम लोग लास्ट सीन देख के पता कर लेते हैं। अगर आपका बॉयफ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड किसी और से चैट कर रहा है या नहीं, वो भी लास्ट सीन या फिर ऑनलाइन से पता करते हैं। लेकिन signal app में वो चीज़ नहीं है। सो जो लोग दूसरा खेलना पसंद करते हैं उन लोगों के लिए signal app एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सो दोस्तों डेफिनेटली WhatsApp के इस नए privacy एंड policy अपडेट से हमें कंसर्न होना चाहिए, लेकिन सिर्फ WhatsApp से ही कंसर्न नहीं होना चाहिए। जो भी अदर्स एप्लीकेशन हम लोग यूज़ करते हैं, अदर सर्विसेज हम लोग यूज़ करते हैं, सभी जगह पे ही हमें कंसर्न होना चाहिए। जब हम कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो हम लोग नहीं देखते कि कौन कौन सा परमिशन हमें देना चाहिए एंड हम लोग सबको अलाउ करते जाते हैं, हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं होता है। सो इस कंडीशन में भी हमें कंसर्न होना चाहिए। एंड मुझे लगता है कि हमारे डेटा को अगर कोई secure करवा सकते हैं तो वो है इंडियन गवर्नमेंट। अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई रेगुलेशन आता है तो सभी कंपनी को उस चीज़ को फॉलो करना ही पड़ता है।
सो अभी हमारे हाथ में ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आप WhatsApp के इस नए privacy एंड policy को एक्सेप्ट नहीं करते तो आपका WhatsApp अकाउंट ही डिलीट हो जाएगा। और मुझे नहीं लगता कि WhatsApp से हम लोग इतना जल्दी स्विच कर पाएंगे। मैं कल ही चेक कर रहा था कि मेरे मोबाइल पे करीब साढ़े पाँच सौ नंबर है, जिसमें से करीब चार सौ लोगों के पास WhatsApp अकाउंट है। एंड जब मैं Telegram app में जाके देखता हूँ तो वहाँ पे मुझे सिर्फ पंद्रह मिलता है उनमें से। एंड जब मैं signal app में जाके देखता हूँ तो वहाँ पे मुझे सिर्फ छः मिलता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा डिफरेंस है। इस छः को 400 में पहुंचने के लिए टाइम का जरूरत है एंड एक ऐसा ऐप का जरूरत है जिसमें WhatsApp से ज्यादा फीचर्स हो, ना कि WhatsApp से कम फीचर्स हो। अगर मान लीजिए गवर्नमेंट की तरफ से कल को WhatsApp को बैन कर दिया जाता है तो वो 400 आपको नेक्स्ट दिन पे ही Telegram या फिर signal app में मिल जाएगा। सो, मुझे जो भी कहना था मैंने आप लोगों को बताया। एंड मुझे अगर बोला जाए तो मैं आज ही WhatsApp को अनइंस्टॉल करके दूसरा एप्लीकेशन में शायद स्विच ना कर पाऊँ। आप क्या सोचते हैं इस बारे में वो आप नीचे जरूर कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही था। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, WhatsApp में शेयर कीजिए, फेसबुक में शेयर कीजिए, Instagram में शेयर कीजिए, शेयर करना मत भूलिएगा। एंड अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप डेफिनेटली नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको गोलो बटन मिलेगा, क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।